Hello and welcome back दोस्तों। इससे पहले कि हम डीप डाइव करें इनटू मोर इंटरेस्टिंग स्टफ, तीन और टैग जो है मैं वो डिस्कस करना चाहता हूँ क्योंकि वो बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली जो टैग है वो है कमेंटिंग की। इमेजिन करें कि आपका बॉस आपको कहता है यार बात सुनो, तुम्हारा कोड जो है वो मैं एक जूनियर को देने लगा हूँ, तो उसको थोड़ा सा डॉक्यूमेंट कर दो। डॉक्यूमेंट करने का मतलब यह है कि थोड़ा सा कमेंट कर दो, उसको डिस्क्राइब कर दो। डिस्क्राइब किसके लिए? ह्यूमन रीडिंग के लिए, ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग के लिए। ठीक है, आप कहते हैं अच्छा कोई मसला नहीं है, तो मैं इस तरह करता हूँ कि यहाँ पे आता हूँ, ठीक है, मैं कहता हूँ यार बात सुनो, ये गेट मेथड मैंने लिखा था तो मैंने इसलिए लिखा था कि गेट मेथड जो है ना पोस्ट मेथड से अच्छा मेथड है, तो अब इसको लिख देते हैं इस तरह, और इस तरह बाकी और भी कमेंट्स लिख देते हैं। हाउएवर इसमें एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि अगर मैं यहाँ पे आके website को रिफ्रेश करता हूँ तो ये कोड जो है, जो आपने टेक्स्ट लिखा था html इसको एज ए कोड इंटरप्रेट कर रहा है। अब ये तो प्रॉब्लम हो गया ना बहुत बड़ा, यानी कि चलें ह्यूमन तो रीड कर रहा है लेकिन html भी इसको एज ए कोड रीड कर रहा है। तो क्या कोई ऐसा तरीका है कि इसको सिर्फ ह्यूमन रीडिंग के लिए लिखा जाए ताकि html इसको इग्नोर कर दे? इसका बिल्कुल तरीका है, और इसको जो हम करते हैं smaller than sign, smaller than sign, sign of exclamation, minus minus. जब ये लिखते हैं तो बेसिकली आप देखें कि इसके बाद पूरा टेक्स्ट जो है वो ग्रे टर्न हो गया हुआ है। इसका मतलब ये है कि इसको ऑफ कर दिया, स्विच ऑफ कर दिया html ने, वो इसको एज ए कोड नहीं रीड करेगा। हाउएवर हमें पता है ये सारा html कोड है, जो हमारा कमेंट है वो यहाँ पे एंड हो रहा है, राइट। तो एंड बताने के लिए minus minus greater than sign, जब आप ग्रेटर देन साइन यहाँ पे लिखते हैं तो ये देखिए एक्सीलेंट, ये जो है बेसिकली अब कमेंट बन गया हुआ है ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग के लिए, और ये जो है html बन गया है html की अंडरस्टैंडिंग के लिए। एक्सीलेंट। अगर मैं इसको अब सेव करता हूँ, दोबारा इस अपनी website की तरफ आके इसको रिफ्रेश करता हूँ तो ये टेक्स्ट चला गया। गुड। अच्छा, अब और दो टैग्स हैं, एक को कहते हैं ब्लॉक एलिमेंट और एक को कहते हैं लाइन एलिमेंट। ब्लॉक एलिमेंट जो है वो बेसिकली डिव टैग होती है। डिव टैग आप बहुत बहुत दफ़ा देखेंगे अपने इस, बल्कि डिव टैग तो आपका जो है ना वो जन्म जन्म का साथी हो जाएगा डिव टैग। ये देखिए डिव, डिव टैग की खास बात यह है कि ये बेसिकली स्टाइलिंग के लिए यूज़ होता है। जैसे कि यहाँ पे एक फॉर्म नज़र आ रहा है आपको, और यहाँ पे इसका कोई सरप्राइज़ तो नहीं है क्योंकि इसमें कोई, अगर मैं इसको डिव टैग में डाल भी देता हूँ क्योंकि ये अकेला फॉर्म है तो कुछ चेंज इसमें आने वाली है नहीं, राइट। लेकिन फिर भी ये जो है बेसिकली स्टाइलिंग के लिए यूज़ होता है। अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो you won't see anything happening. ठीक है, एक डिव टैग हो गई जो कि ब्लॉक्स में डालने के लिए, मिसाल के तौर पे अब इसके बाद एक दूसरा फॉर्म हो तो फिर उस फॉर्म को इस फॉर्म से अलग करने के लिए डिव टैग यूज़ होगी। गुड। दूसरा जो है वो है स्पैन। स्पैन, ये स्पैम नहीं है, S P A N, span, right. Enter करते हैं, ये देखिए दूसरा जो है वो है स्पैन एलिमेंट। स्पैन एलिमेंट जो है दोस्तों, स्पैन जो एलिमेंट है वो बेसिकली क्या करता है कि लाइन ऐड, मिसाल के तौर पे ये देखिए, मैं यहाँ पे आता हूँ फर्स्ट नेम और इसको इंक्लोज कर देता हूँ स्पैम, स्पैन के अंदर, सॉरी स्पैम नहीं, स्पैन के अंदर, राइट। अब इसकी खासियत ये है कि इन केस अगर ये देखिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ फर्स्ट लाइन, अब जो है बेसिकली हम क्या कर सकते हैं, ये अब हम बेसिकली इसके अंदर स्टाइलिंग यूज़ कर सकते हैं। इसको मैं सिर्फ इसको मैं बोल्ड कर सकता हूँ, इसको इटैलिक कर सकता हूँ and I can keep on going, ठीक है। Okay, so far so good. Basically ये दोनों हम यूज़ नहीं करेंगे फ़िलहाल एट द मोमेंट, लेकिन इनका आइडिया आपको यहाँ पे होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आगे जो है आने वाले लेक्चर्स में आप इनसे आपका वास्ता पड़ने वाला है, तो इसलिए ऐसा ना हो कि आपको सरप्राइज़ मिले बहुत बड़ा। आ, तो सो फार सो गुड। यहाँ पे मैं इस लेक्चर को क्लोज करता हूँ। Let's see you in the next lecture.